गोहाना में गत दिनों लाट गाँव में भाई द्वारा बहन को गोली मारकर हत्या करने के मामले में गोहाना एसआईटी पुलिस ने मुख्य आरोपी विक्रम और उसके एक दोस्त को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस ने दोनों को आज अदालत में पेश कर दिया। गौरतलब है कि गोहाना के लाट गाँव के रहने वाले दीपक ने तीन साल पहले छपरा जिला झज्जर की नीतू से कोर्ट में प्रेम विवाह किया था। पिछले तीन साल से लाट गाँव में नीतू और दीपक बड़े प्रेम से रह रहे थे। इस दौरान नीतू छह माह की गर्भवती थी। इससे पहले नीतू के भाई विक्रम की शादी दीपक की बहन से 2014 में पूरी रीति रिवाज के साथ हुई थी। एक हिसाब से दोनों युवक एक दूसरे के साला जीजा बन गए थे, मगर विक्रम को यह बात बर्दाश्त नहीं थी और इसलिए उसने अपनी बहन को मौत के घाट उतार दिया।
हाँ, लाठ गांव को 10 तारीख को मर्डर हो गया था। सिट्टो नाम की लड़की थी, वो झज्जर के छपार गांव के रहने वाली थी। उसने यहाँ पे लव मैरिज कर रखी थी। उसका भाई था विक्रम सिट्टो का। उसने अपने मन ही मन में पहले ही ठान रखी थी कि अपनी बहन को मारना है, निट्टो। तो उसके भाई ने 10 तारीख को अपनी बहन को मार दिया था। ये ओनर किलिंग थी, लव मैरिज कर रखी थी। आज सुबह हमने तीन मुलजिम थे, तीन मुलजिम में से दो मुलजिम को कैच कर लिया है। अब उनको पुलिस रिमांड पे लेके हत्या में प्रयुक्त असला और जो गाड़ी प्रयोग की, मोटरसाइकिल प्रयोग की गई, उसको बरामद करेंगे। एक मुलजिम भी फरार है, उसको पकड़ने के भरसक प्रयत्न किए जा रहे हैं।
Aaj News के लिए गोहाना से सुनील जिंदल की रिपोर्ट। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और देखी गई वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।